नमस्कार साथियो तो करेंट अफेर्स किस क्लास में मैं सोनवीर में लिक आपका स्वागत करता हूँ साथियो आज ये टॉपिक था ना कल बुक्स का ये कुछ बचा हुआ है कुछ महत्वर्ण कुछ तक इसमें अभी भी बच्ची हुई है इसलिए हम ये रख लेते हैं आज और जो आपके टेस्ट की बात थी न वो टेस्ट तो आपके सेटर्डे और संडे क्योंकि उसके लिए थोड़ा सा टाइम चीए उन्हें बहुत मतलब बहतरीन सा बनाने के लिए और जल्दी में हमें बनाना नहीं चाहता ठीक है थोड़ा बहतर सा बनाने के लिए जो टाइम चीए सेटर्डे और संडे विचे ठीक है सेटर्डे 50 कुशन्स का और संडे भी 50 का 50 से 10 पांच उपर नीचे अगर होता है तो वो भी देख लेंगे ठीक है तो सेटर्डे को जो होगा एक से लेके 6 क्लास का एक से 6 क्लास और यह होगा साथ से लेके बारे क्लास ठीक है तब तक बारे क्लास हो जाएंगी चलो तो अभी शुरू करते हैं प्रमुक पुस्तकों वाला दूसरा Breaking the Mold Breaking the Mold इस पुस्तक में नाम तो आगे भी है लेकिन इतने सही आपको पता चल जाएगा Breaking the Mold जो पुस्तक है वो किसकी है रगुराम राजन और रोहित लामबा और यह कौन है बच्चो रगुराम राजन पूर्व आर्बियाई गवर्नर ठीक है इसलिए जब इनकी पुस्तक है तो सीधी सीधी सी वो महतपूर्ण होई जाएगी तो Breaking the Mold किसकी है रगुराम राजन और रोहित लामबा की पुस्तक है बच्चो ठीक है The Book of Life My Dance with Buddha for Success यह तो बड़ी महतपूर्ण पुस्तक है और यह आपको एक बार इसका पुस्तक का चहरा दिख जाएगा ना फिर इससे आप भूलोगे नहीं The Book of Life My Dance with Buddha for Success विवेक अगनी हुतरी यह वही है जिन्होंने Vaccine Story और कश्मीर फाइल्स को Direct किया है Fire on the Gangs मतलब गंगा के गंगा पर क्या है बच्चो Fire वने आग ठीक है तो राधिका आयंगर ठीक है आग है ना आयंगर यहां मिलता मिलता हो जाएगा राधिका आयंगर ठीक है तो दा Fire on the Gangs यह हो जाएगा बच्चो राधिका आयंगर Through the Broken Glass Through the Broken Glass है TN Session की यह पूर्व Chief Election Commissioner रहे हैं और बहुत महत्पूर्ण इनका नाम है जो Election Commissioner है उनमें बहुत महत्पूर्णों में इनको माना जाता है एक बार फिर से देख लें Breaking the Mold किसकी पुस्तक है एक तो यह होगे रगुराम राजन और साथ में हैं इनके रोहित लामबा बच्चो ठीक है रोहित लामबा और रगुराम राजन यह दो लोग हैं Breaking the Mold ठीक है बच्चो Re-Imagining India's Economic Future यह इसके साथ जुड़ेगा हो सकता है जोड़ के पूछें Re-Imagining India's Economic Future और Breaking the Mold यह किसकी है रगुराम राजन और रोहित लामबा की है ठीक है बच्चो The Book of Life The Book of Life My Dance with Buddha for Success यह पुस्ता के किसकी विवेक अगनी हो तरीकी बच्चो ठीक है Fire on the Gangs यह किसकी है तो यह Radhika I Anger की है Fire on the Gangs किसकी है तो Radhika I Anger की है किसकी है बच्चो Radhika I Anger की है ध्यान रखना है Radhika I Anger और यह है कौन सी Through the Broken Glass अब हनू मैं करना हूँ शायद अब हनू मैं करना हूँ शायद हलो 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 आरी अभी अवाज हलो बच्चो अभी आरी होगी ठीक है तो यहां जल्दी से एक बार फिर से देख लो कभी अब पता नहीं कहां पर आवाज चली गई थी तो एक बार यहां फिर से दिखा देता हूँ मैं Breaking the Mold यह रगुराम राजन और कौन है साथ में रोहित लामबा है ठीके बच्चो The Book of Life My Dance with Buddha for Success विवेक अगनी होतरी की है Fire on the Gangs यह किसकी है राधिका अयंगर की है और TN Session की है Through the Broken Glass क्या है Through the Broken Glass बच्चो Colors of Devotion Anita Bharat Shah Colors of Devotion किसकी पुस्तक है Anita Bharat Shah की किसकी है Anita Bharat Shah की बच्चो The Indian Metropolis बहुत महतपूर है Varun Gandhi की है ठीक है मैनिका गांधी और संजय गांधी के जो बेटे है तो The Indian Metropolis किसकी है Varun Gandhi की है Colors of Devotion Anita Bharat Shah तो देखो हमारा Devotion होना चीए है ना किसके पृटती भारत के पृटती अरे या फिर ऐसे कह दो Anita हमारा Devotion होना चीए भारत के पृटती ठीक है भारत के पृटती होना चीए तो Colors of Devotion हो जाएगी Anita Bharat Shah रहा वहां पर याद हो जाएगा जल्दी से एक बार फिर से देखो Colors of Devotion किसकी है Anita Bharat Shah की तो भी Devotion होना चीए भारत के पृटती Anita Bharat Shah ठीक है The Indian Metropolis लिखी है Varun Gandhi ने किसने लिखी है Varun या फिरोज Varun Gandhi The Indian Metropolis लिखी है बच्चों किसने Varun Gandhi ने लिखी है ठीक है Nation Calling किसने लिखी है तो Sonal Goyal ने लिखी है Nation Calling Sonal Goyal ने लिखी है बच्चों और ये है Pitch Side My Life in Indian Cricket ये लिखी है Amrit Mathur ने किसने Amrit Mathur ने भी Amrit साही मिल जाना उसको तो जिसे किरकेट में खेलने का मौका मिल जाए ठीक है जिसे इंडियन किरकेट में खेलने का मौका मिल जाए तो My Life in Indian Cricket ये Amrit Mathur याद रखना है ठीक है वरुन गाधी की कौन सी है The Indian Metropolis बच्चो Colors of Devotion Devotion होना परती चाहिए भारत के परती अनीता भारत के परती होना चाहिए तो अनीता भारत शाह हो गया ठीक है The Indian Metropolis इसकी है वरुन गांधी की है Nation Calling किसकी है Sonal Goyal की है और बच्चो यहाँ पर Pitch Side My Life in Indian Cricket ये Amrit Mathur की है ठीक है Reverse Swing Reverse Swing होगी बच्चो Reverse Swing Ashok Tendon की है इसकी है Ashok Tendon ठीक है बच्चो Ashok Tendon की है Reverse Swing Western Lane बहुत महत्पूर्ण पुस्तक है क्योंकि इसे बुकर के लिए भी Shortlisted की आ गया था ठीक है तो चेतना मारू की है क्या Western Lane Reverse Swing है Ashok Tendon की The Yog Sutra for Children रूपा पाई ने लिखा है और Ajay to Yogi आदितनाथ Shantanu गुपता ने तो Reverse Swing Ashok Tendon की है Western Lane चेतना मारू की है The Yog Sutra for Children रूपा पाई की है Ajay to Yogi आदितनाथ Shantanu गुपता की है Reverse Swing Ashok Tendon की है Western Lane तो ये चेतना मारू की है The Yog Sutra for Children किसकी है रूपा पाई की है और बच्चों Shantanu गुपता की है Ajay to Yogi आदितनाथ ठीक है चलो The Reverse Swing सबसे पहले Ashok Tendon वाली पुस्तक The Reverse Swing सबसे पहले Ashok Tendon वाली पुस्तक बच्चो दूसरी है Western Lane चेतना मारू की है और The Booker Prize 2023 शॉर्ट लिस्टेड यानि जो बुकर के लिए इसे कुछ गिनी चुनी पुस्तक है होती है ना उनमें ऐसे चुना गया था अलंकि इसने जीता नहीं जीता किसने Prophet Song ने जो जीता था ना उससे जीता Prophet Song ने जीता इस बार Booker Prize ठीक है बच्चो और Prophet Song जो है इसने लिखी है Paul Lynch ने लिखी है किसने Paul Lynch ने लिखी है तो ध्यान रखना है कि इतना मारू कि ये जो पुस्तक है ये भी इंपोर्टेंट है equally ये इंपोर्टेंट है equally ये इंपोर्टेंट है ठीक है Western Lane भी याद रखना है The Gita for Children The Gita for Children ये वाला है बचो The Yog Sutra The Yog Sutra for Children रूपा पाई की है किसकी है रूपा पाई की है बचो है ना और अजे टू योगी आदितनाथ शांतनु गुपता ने लिखी है किसने लिखी है शांतनु गुपता ने पुस्तक लिखी है बचो The Golden Years कल भी हमने पढ़ी थी Ruskin Bond की है ठीक है आजाद एक पुस्तक लिखी है और ये गुलाम नभी आजाद ने लिखी है जो पहले अंग्रेज अंग्रेज नहीं जो पहले कॉंग्रेस पार्टी में थे और उन्होंने फिर क्या बदल दी बचो पार्टी अपनी अलग बना ली है तो Golden Years Ruskin Bond की है आजाद गुलाम नभी आजाद की है Heritage Trees of Goa वहां के गवर्नर जो है P.S. स्रीधरन पिल्लई उनकी है Heritage Trees of Goa और The Day I Become a Runner As Chattopadhyaya ठीक है? As Chattopadhyaya ध्यान रखना है The Day I Become a Runner तो कह रहा है भई मैं जिस दिन runner बन जाओंगा ना वह उस दिन में अपने चattopadhyaya है चattopadhyaya जो होते हैं फालतू की चीज़ा खानी उनको छोड़ दूगा चटपड़ी चीज़ा खाना छोड़ दूगा जिस दिन मेरा क्या हो जाएगा जिस दिन में एक runner बन जाओंगा यानि कि अपने फिजिकल पे ध्यान देने लग जाओंगा ठीक है तो चटपड़ी चोड़ दूगा ठीक है यह याद रखना है आपको तो दे गोल्डन येर्स रसकिन बॉंड की है आजाद गुलाम नभी आजाद की है बच्छो हरिटेज ट्री जो गोवा है पीए स्री धरन पिल्लई की है दे आई बिकमे रेनर ऐस चटो पाध्याई की है दे आई बिकमे रेनर एस यानी सोहिनी चटो पाध्याई दे आई बिकमे रेनर किसकी है सोहिनी चटो पाध्याई की है तो गोल्डन येर्स किसकी है रसकिन बॉंड की पुस्तक है किसकी रसकिन बॉंड की गुलाम किसकी है तो बच्छो ये गुलाम नभी आजाद की है किनकी है गुलाम नभी आजाद की है घिंक है गुलाम नभी आजाद की है गुलाम याद रखना है The light we carry The light we carry वैसे तो यहीं से पता चल जाएगा आपको फिर भी एक दो बार पढ़ लेना Overcoming in Uncertained Time The light we carry तो ए बराक अभामा की जो Wai Ph है Mushel अभामा उन्होंने ये पुस्तक लिखी है बच्चो ठीक है उन्होंने पुस्तक लिखी है ठीक है चलो from dependence to self-reliance ये बिमल जालान की है ये भी RBI के पूर्व गवर्नर है बच्चो तो from dependence पहले हम किसी पर क्या करते थे depend करते थे फिर self-reliance मतलब आत निर भर हो गए तो ये बिमल जालान की है the light we carry मिशेल ओबामा की है from dependence to self-reliance बिमल जालान की है जीते जी इलहबाद ध्यान रखना है ममता कालिया की है ममता कह रही है भई कालिया नाग ने काट लिया मुझे जीते जी इलहबाद डॉक्टर के हां ले चलो ममता कह रही है कालिया नाग ने मुझे काट लिया मुझे जीते जी इलहबाद ले चलो डॉक्टर के पास कहां ले चलो डॉक्टर के पास ऐसे याद आ जाएगा वहाँ पे जब आप जब देखोगे ना तो याद आ जाएगा तो मुम्ता कह रही है कि जीते जी लाहवाद ले चलो डॉक्टर के पास क्योंकि कालिया नाग ने काट लिया है ठीक है जी 20 एट 20 23 दा रोड मैप टू इंडियन प्रेसिडेंसी वी श्री निवास वी श्री निवास दो तीन बार पढ़ना ही पढ़ेगा बचो घबराना मत इन पुस्तकों से इन पुस्तकों के last में जो मैं 5 मेट का revision करवाता हूँ ना बस आपको एक बार class लेके वही देखनी है और आप पुस्तक ठीक ही करका होगे exam में आप चिंता मत करना घबराना नहीं नाम इसमें थोड़े मुश्किल है the light we carry Michelle Obama की है from dependence to self-reliance Bimal Jalan की है बचो ठीक है जीते जी इलावाद ममता कालिया और G20 at 2023 the road map to Indian presidency ये वी स्री निवास की पुस्तक है ठीक है जो Bimal Jalan ने लिखी है from dependence to self-reliance बचो ठीक है Michelle Obama ने लिखी है the light we carry overcoming in uncertain times बचो ठीक है G20 at 2023 ये वी स्री निवास ने लिखी है और जीते जी इलावाद किसने लिखी है ममता कालिया ने लिखी है किसने जीते जी इलावाद लिखी है ममता कालिया ने किसने लिखी है जीते जी इलावाद लिखी है ममता कालिया ने बचो है ना cold blooded love ये ग्रीस दत्शुकला की है ठीके बच्चो cold ध्यान रखना है blooded love ग्रीस दत्शुकला की है तो पलकों की छाओं में हेमा जोशी की है किसकी है हेमा जोशी सिंधिया और 1857 तो भई ये तो पुराना टाइम है तो पाठक, राकेश पाठक ऐसे ध्यान रखना है कि पाठक माने पढ़ने वाला यानि सिंधिया और 1857 के बारे में पढ़ रहें लोग पाठक ठीक है राकेश पाठक हो जाएगा और building partnership तो captain हिमादरी दास ही होए captain के साथ ही तो बनाते हैं भई captain के साथ ही तो partnership और 1857 डॉक्टर्स राकेश पाठक की है और building partnership है captain हिमादरी दास की किसकी हिमादरी दास की ध्यान रखना है तो ग्रीस दत्शुकला की है cold-blooded love क्या है cold-blooded love दो पलकों की छाओं में हेमा जोशी की है cold-blooded love किसकी है ग्रीस दत्शुकला की है दो पलकों की छाओं में हेमा जोशी की है और बच्चो राकेश पाठक जो है उन्होंने लिखी है सिंधिया और 1857 क्या लिखी है सिंधिया और 1857 बच्चो master residential real estate real estate के बारे में जानकारी देती है पुस्तक real estate जो होता है हमारा मकानों को खरीदना बेचना बनाना इस टाइप से ठीक है तो master residential real estate अश्विंदर सिंग की है किसकी अश्विंदर सिंग की war and women है dr. m.a. हसन की किसकी है m.a. हसन की है the autobiography of god ये लीना सिंग की उस्तक है और monsoon a poem of love and longing ये किसकी है अब है के की अब है के की तो master residential ये जो बचो real estate है अश्विंदर सिंग की है war and women ये किसकी है m.a. हसन की है ठीक है war and women किसकी है m.a. हसन की autobiography of god किसकी है लीना सिंग की है monsoon a poem of love and longing अब है के की है मास्टर residential real estate अश्विंदर सिंग की है war and women डॉक्टर M. A. हसन की है और टो बायोग्राफी ओफ गॉड लीना सिंग की है और मॉनसून ए पोयम आफ लव किसकी है तो ये अभे के लॉंगिंग की है बचो ठीक है चलो प्रिज्म, दा एंसेस्ट्रल अबोर्ड ओफ रेंबो प्रिज्म, प्रिज्म किसे बोलते है मतलो प्रिज्म जैसे होता है जैसे अपका शीशा होता है उसी तरह का प्रिज्म भी होता है तो प्रिज्म, दा एंसेस्ट्रल अबोर्ड ओफ रेंबो तो विनोध मन का रा किसकी है? विनोध का मन कर रहा है कि बही शीशा प्रिजम देख लूँ में प्रिजम देख लूँ क्या कर देख लूँ प्रिजम देख लूँ शीशा देख लूँ थोड़ा सा विनोद का मन कर रहा है ऐसे ठीक है चलो कतकली डांस थेटर के के गोपाल किसनन ठीक है कतकली ये तो नाम से किस इसकी और my life as a comrade ये एक किसकी है ? याद कैसे करेंगे ? वही बता रहा हूँ अब पड़ते तो जाओ last last करो बता चलेगा के याद कैसे होगा PRISM the ancestral abide of rainbow विनोध का मन कर रहा था भाई PRISM देखने का का के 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 कड़क। कड़काल कुर्षनन ध्यान रखना है कत कली के के कड़काल कुक। को के के कड़क। गवाल क। खन याद हो जाएगा collective series concrete action तो सशी शेखर वेंपत्ती की है और माई लाइफ एज एक कामरेड केके शेल जा कौन है केके शेल जा है शायद यह लास्ट वाली होगी फिर हम याद करेंगे निलावू कुडीचा बच्चो सिमहंगा यह S सुमनात की है और बड़ी महत्पून पुस्तक है लेकिन नाम बड़ा उल्टा है ठीक है निलावू कुडीचा सिमहंगल S सुमनात की है मौनसून अब पोयम आफ लव एंड लॉंगिंग यह अभेक एकी है वच्चो ध्यान रखना है A.P.J. अब्दुलकलाम Memories Never Die नसीमा मरे क्यार और वच्चो Y.S. राजन ठीक है देखो A.P.J. अब्दुलकलाम Memories Never Die Memories कभी नहीं मरती है देखो भई अब वो कह रहा है नसीमा मरें क्या यह मैमोरी कभी मरें क्या नहीं मरती जैसे कह रही है पुस्तक कि मैमोरी कभी नहीं मरती तो भई नसीमा यह मरें क्या यह मरें क्या नहीं भी यह नहीं मरती ठीक है यह बिलकुल नहीं मरती है ना Y.S. राजन और है इनके साथ हमें और वाजपई The Ascent of the Hindu Right 1924 से 1977 यह अभी शेक चौधरी की है किसकी अभी शेक चौधरी की यहां तक बस हमें एक आइडिया लेना था अब हम करेंगे इस पर महनत याद करने पर देखो जब भी रिवीजन करोगे आप यहां से आगे करोगे रिवीजन करना है यह किताबे ही मैं जिवम चीजे मैं आपको याद करा दूँगा जरूर करा दूँगा लेकिन यह किताब ऐसी है यह असानी से होती नहीं है इनके लिए आपको थोड़े एकस्टाइफ़र्ट करने पड़ेंगे यह ऐसा करना पड़ेगा जो कल की थी ना उससे आज 5 मिट के लिए देखो आज की को कल देखो फिर परसों फिर कल वाली को देखो फिर है ना यह दो-दो हर दो दिन के अंतर पे दो-चार बार देखनी पड़ेंगी Breaking the mold Breaking the mold तो उसकी थी ना ध्यान रखेंगे ना रगुराम, राजन और बच्चो रोहित लांबा की बिलकुल Breaking the mold तो उन्ही की थी The book of life My dance with Buddha for success तो बुद्धों के साथ कौन कर रहा था बुद्ध के साथ तो डांस कर रहे थे विवेक अगनी हुत्री बुद्ध के साथ विवेक अगनी में डांस कर रहे हैं कहां कर रहे हैं? अगनी में डांस कर रहे हैं बच्चो Fire on the Gangs क्या राधिका एंगर की है? Fire on the Gangs है ना? तो गंगा एंगा एंगा इंगा इस तरह से याद करेंगे और Through the Broken Glass T.N. Session ठीक है? Through the Broken Glass भई T.N. T. T. मने T. N. मतलब Not. Not. Session मने बची हुई T. Session नहीं है क्यों? Through the Broken Glass वो तो टूटे हुए ग्लास में से निकल गई T. T. तो अब N. मतलब नहीं है शेस बची हुई T. तो शेस बची हुई नहीं है क्योंकि वो तो निकल गई किस से निकल गई बच्चो? वो तो टूटे हुए ग्लास से Through the Broken Glass निकल गई Breaking the Mold किसकी है? रग्राम, राजन और रोहित लांबा की है याद रखना है बच्चो? The Book of Life My Dance with Buddha for Success किसकी है? विवेक अगनी हुत्री की है Fire on the Games किसकी है? राधिका अयंगर की है Through the Broken Glass किसकी है? T. N. Session की है किसकी? T. N. Session की बच्चो? ठीक है? T. N. Session की है? T. N. Session याद रखना है फिर से आजाओ Colors of Devotion मैंने का था ना Devotion तो भारत के प्रती रखना है अपना तो अनीता भारत शहा कौन है? अनीता भारत शहा The Indian Metropolis Indian Metropolis है फिरोज वरुन गांधी की बच्चो जहार रखना है Nation बुला रहा था Sonal Goyal ने लिखी है I.S. है Sonal Goyal ठीक है? और Pitch Side My Life in Indian Cricket तो भई जो पिछ पे पहुँच जाता है Indian Cricket की पे उसकी तो जिन्दगी अमरत की जैसी हो जाती है जैसी हो जाती है? जैसे अमरत हो है ना? यानि उसके जिन्दगी में तो सब मिल जाता है उसे तो अमरत माथूर हो जाएगा क्या? अमरत माथूर हो जाएगा फिर से देखो Colors of Devotion Devotion कहां पे है? जहां भारत नाम है तो अनीता भारत शहा Indian Metropolis फिरोज वरुन गांधी की है Nation कह रहा था बुला रहा था Sonal Goyal और बच्चो Pitchside My Life in Indian Cricket किसकी है? अमरत माथूर की है किसकी? अमरत माथूर की है ये भी रखना है याद Reverse Swing अशोक Tenden की है अशोक Tenden Western Lane चेतना मारू की है बच्चो The Yoga Sutra for Children है रूपा पाई योग से ना बच्चों में बिल्कुल रूप रूप आ जाता है रूप पा लेते हैं वो भी योग क्यों कर रहे हैं बच्चे? योग के सूतर क्यों दे रहे हैं तुम बच्चों को रूप पा जाते हैं बहुत बढ़िया सुन्दर हो जाते हैं बच्चे अगर योग करते हैं ये कहना चाहते हैं ठीक है और अजय टू योगी आदितनाथ तो शांतनु गुपता याद रखना है बच्छो अजय टू योगी आदितनाथ रिवर सुन किसकी है अशोक टंडन की है वेस्टर लेन चेतना मारू की है तो ये किसकी है बच्छो रूप पा जाते हैं बच्छे हमें कौन सा वहां जाके लिखना है चाट नहीं तो इतने में भी नहीं छटेगा क्या बिल्कुल छटेगा आप करके देख लेना और जब ये संडे में जब टेस्ट में आएंगी पुस्तक है तब देख लेना आप करते हो या नहीं और जे टू योगी आ कौन की थी आजाद कौन से थे एक तो आजादी था आजादी तो अरुंधती राय कल हमने पड़ी थी आजादी अरुंधती राय लेकिन बच्छो आजाद गुलाम नभी आजाद ठीक है गुलाम नभी आजाद हरिटेज ओफ ट्रीज हरिटेज ट्रीज ओफ गोवा तो जो के हैं पीए स्रीधरन पिल्लई और दे आई बीकम ए रनर जब मैं रिनर बन जाओंगा ना रनर तो चट पने की चट पठी चीजों को मैं छोड़ दूँगा उनका ध्याय खतम कर दूँगा उनका ध्याय कर दूँगा समाप्त ध्यान रखना है दो गोल्डन येर्स है रसकिन बन्ड की आजाद है गुलाम नभी आजाद की हरीटेज ट्री जरी और गोवा हैं प्यस च्रीधरन पिल्लई की और दा डे आई बिकम ए फिर मद्र prey कि फिर का ये है कि स्की मिशेल ओबामा की इसकी मिशेल ओबामा की from dependence to self-reliance विमल जालान बच्चो ध्यान रखना है ठीक है विमल जालान है the light we carry मिशेल ओबामा की है from dependence to self-reliance विमल जालान की है जीते जी ममता कह रही है कि भई मुझे कालिया ने काट लिया कह लिया नागने मुझे ऐसा लग रहा है तो मुझे जीते जी इलाबाद पहुचा दो जिससे मेरा इलाज हो जाए और G28-23 the road map to Indian presidency यह है वी सरी निवास किसकी है? वी सरी निवास की पुस्तक है किसकी? वी सरी निवास की बचो cold blooded love cold blooded love के कौन है? जल्दी बताओ कौन है इसके? डॉक्टर हेमा जोशी है क्या? यह ग्रीस दत शुकला है ग्रीस दत शुकला है ठीक है? यह है वीआँ वचो cold blooded love तो पलकों की चाओं में तो पलकों की चाओं में है ना हेमा जोशी हेमा जोशी याद रखना है ठीक है पलकों की छाओं में हेमा जोशी सिंधिया और 1857 डॉक्टर राकेश पाठक है और बिल्डिंग पार्टनर्शिप कैप्टन हिमादरी दास क्योंकि पार्टनर्शिप बनाओगे आप कैप्टन के संग इसके कैप्टन के संग बनाना पसंद करोगे पार्टनर्शिप वार एंड विमेन म.A. हसन ने लिखी है अब है के ने लिखी है अब है के ने लिखी है बचो प्रिजम की तो बात चल रही था न है न विनोध का मन कर रहा था प्रिजम देखने का यहनी शीशा देखने का विनोध का मन कर रहा था बच्छो कतकली डांस थिएटर तो के के गोपाल कृष्णन ठीक है के के गोपाल कृष्णन ठीक है याद रखना है नमबर तीन कलेक्टिव इस्परिट कंक्रीट एक्षन शशी शेखर विमपत्ती और बच्छो माई लाइफ एस एक कॉमरिड़ यहे के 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 शल जा की किसकी के के शल जा की है ना चौण ब kang бой लवक एंड यह अबच्छ块 रोड़ के कीह है इयएफ आप है के की है तो निलावग मेमورी कहीं नहीं मरतीं कभी नहीं तो नसीमा मरें क्या ये मरें क्या ये जिसे जूट तो नहीं बोले और Y.S. राजन नसीमा मरेक्यार और Y.S. राजन ध्यान रखना है ये पीजी अब्दुलकलाम वाली पुस्थक के और वाजपई अब अगर ये जो हैं पुस्थकें इनको कम से कम जैसे कल की क्लास थी कल कौन सी क्लास थी कल वचो कौन सा दिन था एक बार दिन बताएंगे मुझे अज दो तारिक है ना कल एक तारिक वाली जो क्लास थी ना उसे फिर तीन में उसके लास्ट पांच मेंट देखो फिर से साथ में पांच में और फिर से साथ में ये तीन से चार बार देखनी ही पड़ेगी अगर नहीं देखोगे तो पुस्थक हो जाएगी गलत वैसे ही जो आज दो तारिकी है आज तो देखी रहे हो खत्म होने के बाद ये last 5 minute फिर से देखनी है फिर देखोगे 4 को फिर देखोगे 6 को और फिर देखोगे 8 को क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिन्हें आसानी से याद कर लेते हम लेकिन कुछ ऐसी होती है जो जटल है और जो जटल को याद करके चला जाएगा न वही फिर पेपर में नंबर भी लेकर आएगा इसलिए यह आपको करना है अभी क्लास खतम होते ही पिछले 6 मिनट पीछे आप जाओगे उस क्लास को फिर से शुरू करोगे क्योंकि मुश्किल चीज़ है इसलिए टॉपिक भी छोटा रखा हुआ है मैंने है कल जो है थोड़ा सा बड़ा टॉपिक हम रखने की कोशिश करेंगे एक खेल घटना करम हमने किर्केट का तो निप्टा दिया था लेकिन बाकी अभी बचा हुआ है काफी ठीक है तो खेल घटना करम जो है कल हम करेंगे बच्चो उसमें फुटबल के बारे में उसमें बैड्मिंटन के बारे में टैणिस के बारे में जितना भी डाल सकते हैं वो सब डालेंगे और फोड़ा थोड़ा रिवीजन भी करते रहिए क्योंकि आपका सेटर्डे और संडे में टेस्ट होगा ठीक है दो दिन लगातार सटर्डे में एक से छे नंबर क्लास का और वच्चो संडे में साथ से बारे नंबर क्लास का ठीक है अभी के लिए इतना ही रखते हैं वच्चो फिर मुलाकात करेंगे धन्यवाद